हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में राष्ट्रपति से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण एमसीक्यू बनते हैं सभी कराने वाले हैं सोल्यूशन के साथ। अगर ये वीडियो सिर्फ आप देख लेते हैं तो राष्ट्रपति से संबंधित जो भी आपके एग्जाम में प्रश्न आते हैं, जैसे बिहार दरोगा हुआ, BPSC हुआ, यहाँ यहाँ पक्का क्वेश्चन आता है राष्ट्रपति से संबंधित, Bihar police कांस्टेबल हुआ, FOREST GUARD में सिलेबस में ये मेंशन है, फॉरेस्टर में मेंशन है, BSSC में है, तो ये सभी क्वेश्चन आप आराम से कर लीजिएगा राष्ट्रपति से संबंधित अगर ये वीडियो देख लेते हैं। ठीक, इसमें पचास एमसीक्यू है और बहुत कम समय में मैं आपको पूरा एमसीक्यू कराने वाला हूँ, तो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, देख सकते हैं कि राष्ट्रपति के पद किस देश के संविधान से लिया गया है। जो राष्ट्रपति का पद है ये किस देश के संविधान से लिया गया है, ये आपको बताना है। ठीक, तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रिटेन। ब्रिटेन हो जाएगा। ब्रिटेन से ही हम लोग संसदीय प्रणाली लिए हैं। देखिए ब्रिटेन के जो शासन है, जो संसदीय प्रणाली है और भारत की जो संसदीय प्रणाली है उसमें खुद कुछ मूल अंतर हो जाता है। जैसे वहाँ पर जो है ना, जो वंशानुगत है, जो राष्ट्रपति जो होते हैं वहाँ पर राष्ट्रपति नहीं होते हैं, राजा होते हैं। ठीक, तो वहाँ पर कार्यपालिका, कार्यपालिका के जो प्रमुख है वो वंशानुगत है। ठीक, ये याद रखिएगा। और जो राजा होते हैं, लेकिन हमारे भारत में जो है ये राष्ट्रपति होते हैं जो कि अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। ठीक, ये इनका चुनाव होता है, तो ये याद रखिएगा, ये दोनों खास मूल अंतर है। ये याद रखिएगा कि भारत की जो संघ कार्यपालिका शक्ति है वो राष्ट्रपति में निहित होती है, ये आर्टिकल तिरपन में दिया हुआ है, ये भी याद रखिएगा। और दो तीन बात ये भी याद रखिए कि राष्ट्रपति देश का प्रथम नागरिक भी होता है और संवैधानिक प्रधान भी होता है हमारे देश में राष्ट्रपति। ठीक, तो इसे आपको नहीं भूलना है। भारत में संसदीय व्यवस्था अपनाया गया है, ठीक, और वो कहाँ से लिया गया है, तो ब्रिटेन से ही लिया गया है। ठीक, ये सब आपको याद रखिएगा। संसदीय व्यवस्था में क्या होता है कि राष्ट्रपति जो होते हैं ये नाम मात्र के कार्यपालिका होते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल जो है वो वास्तविक कार्यपालिका शक्ति उनमें निहित होती है, लेकिन जो भी काम होता है ये राष्ट्रपति के नाम पर ही काम होता है। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए कि किस देश के एक व्यक्ति दो बार से अधिक राष्ट्रपति नहीं बन सकता। दो बार से अधिक राष्ट्रपति नहीं बन सकते कौन से देश के राष्ट्रपति? तो अभी किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव होने वाला है? तो डोनाल्ड ट्रंप कहाँ के राष्ट्रपति हैं? तो अमेरिका के। अमेरिका में यह प्रावधान कर दिया गया है कि दो बार से अधिक आप राष्ट्रपति नहीं बन सकते हैं। ठीक, तो अमेरिका में यह प्रावधान है अमेरिका के संविधान में कि आप दो बार से अधिक राष्ट्रपति नहीं बन सकते। भारत में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। भारत में क्या प्रावधान है राष्ट्रपति बनने के लिए? तो ये समझ लीजिए भारत में योग्यता क्या होनी चाहिए आर्टिकल अट्ठावन के अनुसार, मिस की अंठावन के अनुसार। सबसे पहला कि वो भारत के नागरिक हो, ठीक, दूसरा पैंतीस वर्ष आयु पूरा कर चुका हो, तीसरा लोकसभा के सदस्य निर्वाचित होने के लिए उसके पास योग्यता हो, योग्य हो मतलब, और चुनाव के समय कोई भी लाभ के पद पर ना हो। ये इनका चार मुख्य है। और ये कभी भी राष्ट्रपति कितना भी एज में राष्ट्रपति यहाँ पर लोग बन सकते हैं। ठीक, ये याद रखिएगा। दूसरे के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए कि राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रस्ताव संसद के किस सदन में लाया जाता है। जो राष्ट्रपति हैं इन पर महाभियोग भी चलाया जा सकता है। ठीक, तो ये जो महाभियोग चलाया जाता है ये आर्टिकल इकसठ के तहत चलाया जाता है। ये संसद के कोई भी सदन में लाया जा सकता है। ठीक, तो संसद के कोई भी सदन, किसी भी सदन में लाया जा सकता है। तीसरे के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। देखिए संसद का हम नाम लेते हैं तो संसद जब आता है तो उसमें तीन भाग आ जाते हैं, एक राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। ये तीनों मिलकर संसद का निर्माण करती हैं और जो इनके सदस्य होते हैं उन्हें हम लोग सांसद बोलते हैं। ठीक, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बोलते हैं।
देखिए आगे चौथा देखिए क्वेश्चन, चौथा आपके सामने क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए कि राष्ट्रपति संसद की संयुक्त बैठक के आह्वान किस शक्ति के अंतर्गत करता है। जो राष्ट्रपति संयुक्त बैठक का आह्वान करता है ये किस शक्ति के अंतर्गत करता है। जैसे राष्ट्रपति के अधिकार और कर्तव्य बांटे गए हैं उसमें शक्ति भी इनका दिया हुआ है, जैसे कि नियुक्ति संबंधी शक्ति है, विधायी शक्ति अलग है, संसद में मनोनयन करने का अधिकार जो है उनको अलग दिया है, अध्यादेश जारी करने की शक्ति इनके पास है, क्षमादान की शक्ति इनके पास है, राजनीतिक शक्ति इनके पास है, ठीक है, ये सब आपातकालीन शक्ति इनके पास है। ये सब महत्वपूर्ण जो शक्ति है राष्ट्रपति को दिया गया है, उसी में संयुक्त बैठक के आह्वान करने का जो शक्ति भी दिया है, ये किस, ये कौन सी शक्ति के अंतर्गत आता है, ये आपसे सवाल पूछ रहा है। तो ध्यान से क्वेश्चन देखिए और क्वेश्चन को लगाइए। ये जो है विधायी शक्ति के अंतर्गत आता है। विधायी शक्ति के अंतर्गत राष्ट्रपति जो है ये संसद का अभी अभिन्न अंग है, तो इनको विधायी शक्ति भी दिया गया है। तो इसके आंसर हो जाएगा आपका बी। देखिए विधायी शक्ति के अंतर्गत ये भी आता है कि वो संसद के सत्र को आह्वान कर सकता है, ठीक, लोकसभा भंग कर सकता है अगर प्रधानमंत्री सिफारिश करे तो। संसद के एक सदन या एक साथ सम्मिलित रूप से दोनों सदनों में अभिभाषण करने की शक्ति भी इनके पास है। लोकसभा के लिए प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र का जो आरंभ होता है या प्रत्येक वर्ष के जो आपको प्रथम सत्र होते हैं उसमें ये बोल भी सकता है, सम्मिलित भी हो सकता है, इसके अभिभाषण भी दे सकता है, ठीक। राष्ट्रपति संसद द्वारा पारित कोई भी विधेयक जो है इनके अनुमोदन के बाद ही कानून बनता है, ये आपको पता होना चाहिए। लोकसभा फिर राज्यसभा फिर इसकी आती आपको राष्ट्रपति का अंतिम साइन होता है। संसद के निम्न विधेयक को पेश करने के लिए राष्ट्रपति की पूर्व सहमति चाहिए, इसकी अगर राष्ट्रपति की सहमति चाहिए तभी यह विधेयक पेश किया जा सकता है। कौन से विधेयक हैं? तो नए राज्यों के निर्माण और वर्तमान जो राज्य हैं इनके सीमाओं में या नामों में बदलाव करना है, ये आपको धन विधेयक इनके पूर्व अनुमति के बिना नहीं आपको पेश किया जाता है। संचित निधि से व्यय करने वाले विधेयक, तो ये सब जो भी आपको दिया गया है, जैसे कि संयुक्त अधिवेशन का आर्टिकल 108 के तहत जो दिया है, ये सभी इनके विधायी शक्ति है, ठीक। तो एक बार दो बार अगर वीडियो देख लीजिएगा तो कभी भी आप क्वेश्चन नहीं भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि राष्ट्रपति के चुनाव प्रक्रिया निहित है। जो राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया है, ठीक, ये किस कैसे निहित है ये आपको बताना है। आर्टिकल ये आपको किसमें निहित है ये भी बताना है, ठीक। आर्टिकल दिया हुआ है तो आर्टिकल 55 के तीन में ये निहित है, यहाँ पर यहाँ हो जाएगा आर्टिकल 55 में, ठीक। इसमें क्या है कि राष्ट्रपति के चुनाव में कौन कौन भाग ले सकते हैं, ठीक। राष्ट्रपति के जो चुनाव है ये कौन से मत पद्धति के द्वारा कराया जाता है, एकल संक्रमणीय मत पद्धति जो होता है, ठीक, इसके द्वारा कराया जाता है। आर्टिकल 55 में दिया हुआ है कि जो राष्ट्रपति का निर्वाचन होगा ये समानुपाती प्रतिनिधित्व प्रणाली और एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा होता है, ठीक। तो ये जो है आर्टिकल 55 में दिया है राष्ट्रपति के। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है। मैंने बताया था आपको विधायी शक्ति के अंतर्गत ये आपको, लेकिन कोई धन विधेयक है या नहीं, अगर ये किसके अनुमति से पेश किया जाता है तो इसका बात अलग हुआ, लेकिन कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं कौन बताएगा ये धन विधेयक है कि नहीं, ये आपको लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं, ठीक। ये याद रखिएगा। सिक्स के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से किस मामले में संपूर्ण वीटो प्राप्त है। वीटो शक्ति है, ठीक, निषेधात्मक आपको अधिकार दिया गया है, वीटो शक्ति दिया है राष्ट्रपति को, तो किस क्षेत्र में आपको पूर्ण विधेयक इनको इसकी पूर्ण वीटो मिला हुआ है, तो ये साधारण विधेयक में इनको पूर्ण वीटो की शक्ति मिला हुआ है, ये याद रखिएगा। तो सी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक, सेवन के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर एट है कि निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से किसे युद्ध की घोषणा तथा शांति संधि पर हस्ताक्षर करने के कानूनी अधिकार है कि युद्ध की घोषणा भी कर सकते हैं आपात के लिए और आपको शांति के हस्ताक्षर भी इन्हीं क्या होता है अगर युद्ध खत्म होता है तो, तो यह किनकी अनुमति से होता है, तो ये महामहिम राष्ट्रपति की अनुमति से होता है, ठीक। ये भारत के प्रथम नागरिक भी होते हैं। इनके पास कुछ आपको आपातकालीन शक्तियाँ दिया है आर्टिकल तीन सौ बावन से लेकर 360 तक, जो कि संविधान के भाग 18 में है आपातकालीन शक्तियों का वर्णन, जो कि आर्टिकल तीन सौ बावन में है युद्ध या बाह्य आक्रमण पर, जो कि आपात राष्ट्रीय आपात जो लागू होता है, इसमें तीन दिया है, युद्ध या बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के कारण, ये आर्टिकल तीन सौ बावन में। आर्टिकल तीन सौ छप्पन में आपको संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है किसी राज्य का तो राष्ट्रपति शासन लागू होता है। और आर्टिकल 360 में जो है ये आपको वित्तीय आपात के बारे में प्रावधान दिया गया है। तो ये जो है आपातकालीन शक्तियाँ दिया गया है राष्ट्रपति को, जिसमें ये युद्ध घोषणा या शांति करने की संधि पर हस्ताक्षर कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ के भारत के राष्ट्रपति किसकी सिफारिश पर राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति किसकी सिफारिश पर, तो सिफारिश देखिए ये आपको पहले ये ऐसा नहीं था, लेकिन प्रावधान ये किया गया चालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, जो कि राष्ट्रीय जो लगा था आपात, तृतीय आपात जिसे काला कानून भी बोला जाता है, आपको इसकी काला दिन बोला जाता है उस दिन वो साल को राष्ट्रीय आपात एक आपको लगा था, जो कि ये आपको आंतरिक अशांति के आधार पर लगाया गया था इंदिरा गांधी द्वारा पचहत्तर से सतहत्तर में दो साल तक। तो उसके बाद उन्नीस सौ आपको अठहत्तर में चौलीसवें संविधान संशोधन कर कर ये प्रावधान कर दिया गया कि कोई भी आपात तभी लागू हो जाए जब मंत्रिमंडल का लिखित चला जाएगा और राष्ट्रपति लागू करेंगे, ठीक। तो ये याद रखिएगा, नौ के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है कि राष्ट्रपति के समाधान शक्ति निहित है, जो राष्ट्रपति की समाधान शक्ति है, ठीक, इनको क्षमादान शक्ति भी दिया गया है। तो ये क्षमादान शक्ति आर्टिकल बहत्तर के तहत इनको राष्ट्रपति को दिया गया है, ठीक। अगर कोई भी दोषी ठहराया गया व्यक्ति है तो उसे क्षमा करने के लिए या आपको उसका क्षमा कम करने के लिए या उसका क्षमा को मतलब बदलने के लिए, ये सब आपको राष्ट्रपति को दिया गया है क्षमादान की शक्ति, ठीक है। और इसमें दे रहा है कि क्षमादान की शक्ति किसमें निहित है, तो आर्टिकल बहत्तर में इसका दिया हुआ है निहित है। तो इसका दस का आंसर क्या हो जाएगा, आराम से लगा लीजिएगा बी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह के वर्तमान समय में राष्ट्रपति का वेतन कितना मिलता है? वर्तमान समय में जो राष्ट्रपति का वेतन है ये कितना है ये आपको बताना है। तो वर्तमान समय में राष्ट्रपति का वेतन कितना है, पाँच लाख प्रति महीना है। ग्यारह के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है कि राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित विवाद का निपटारा कौन करता है? राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित जो विवादों का निपटारा किया जाता है, यह क्वेश्चन पीसीएस में दो तीन बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, यूपी पीसीएस में। ये जो है सुप्रीम कोर्ट करता है। कौन करता है? सुप्रीम कोर्ट करता है। बारह के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। यहाँ तक कि राष्ट्रपति का भी और उपराष्ट्रपति दोनों का सुप्रीम कोर्ट ही करता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि राष्ट्रपति पद की न्यूनतम आयु क्या है? देखिए मैंने बताया था राष्ट्रपति के लिए योग्य क्या होनी चाहिए। सबसे पहले भारत के नागरिक होनी चाहिए, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी होनी चाहिए, लोकसभा के सदस्य निर्वाचित किए जाने योग्य होनी चाहिए और चुनाव के समय लाभ के पद पर कोई ना हो, ये होना चाहिए, ठीक। तो ये जो है पैंतीस वर्ष हो जाएगा। पैंतीस वर्ष में दो और याद रखिएगा, उपराष्ट्रपति के लिए भी आपको प्रावधान ये किया गया है और आपको पैंतीस वर्ष और राज्यपाल के लिए भी पैंतीस वर्ष का प्रावधान है, ठीक।
तो तेरह के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? ये देखिए क्वेश्चन आ गया। जो संयुक्त अधिवेशन बुलाता है ये राष्ट्रपति बुलाता है, और इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो ये लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। बुलाता कौन है संयुक्त अधिवेशन? तो ये राष्ट्रपति बुलाता है। इसके विधायी शक्ति में मैंने आपको बताया था कि ये भी अधिकार मिला हुआ है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति किस शक्ति के अंतर्गत करता है? जो राष्ट्रपति है ये प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है, ये नियुक्ति संबंधी अधिकार भी दिया गया है राष्ट्रपति को। ये कौन से शक्ति के अंतर्गत करता है ये आपको बताना है। देखिए आपके सामने सब दिया हुआ है, आपके सामने जो दिया हुआ है, आपके सामने सब ऑप्शन दिया हुआ है, लगाना है बस, ठीक। तो ये कार्यकारी शक्ति जिसे बोला जाता है, कार्यकारी में इसके कार्य करने की, और ऊपर से ये आपको नियुक्ति संबंधी शक्ति भी इसे आप बोल सकते हैं अगर ऑप्शन में ये दिया हो तो, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। कार्यकारी शक्ति में इससे क्या है, तो इसको निम्न नियुक्ति करने का अधिकार भी दिया गया है, जैसे भारत के आपको प्रधानमंत्री की नियुक्ति, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ याद करते जाइए, भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कर सकते हैं, प्रधानमंत्री के सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं, ठीक, ये भी याद रखिएगा। सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं, भारत के नियंत्रक महालेखक परीक्षा जिसे सीएजी बोला जाता है उनकी नियुक्ति करते हैं, ठीक। और याद रखिएगा राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करते हैं, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति करते हैं, राज्य के मध्य समन्वय के लिए अंतर्राज्यीय परिषद के जो सदस्य होते हैं उनकी नियुक्ति करते हैं। तो ये सब आपको याद रखना चाहिए। देखिए जब जो भी संवैधानिक है ना तंत्र, आपको पूरे अगर केंद्र स्तर पर देखा जाए तो संविधान में उसके सभी के सदस्यों को और अध्यक्ष को नियुक्ति राष्ट्रपति ही करते हैं। जैसे कि लोकसभा जो है लोक लोक सेवा आयोग है जो कि यूपीएससी है, संघीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की भी नियुक्ति यही करते हैं, ठीक है। अल्पसंख्यक आयोग के सदस्यों की भी नियुक्ति करते हैं, पिछड़ा वर्ग आयोग के सदस्यों की नियुक्ति करते हैं, संघीय क्षेत्रों के मुख्य आयुक्तों की नियुक्ति करते हैं, ठीक है, भाषा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति करते हैं, ठीक, ये सब आपको याद रखना चाहिए। और ये भी याद रखिए कि ये अब जो विदेश में राजदूत होते हैं या राजनयिक होते हैं उनकी भी नियुक्ति यही करते हैं राष्ट्रपति। अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन के संबंधित रिपोर्ट वाले आयोग जो होते हैं, सदस्य जो अलग अलग बनाए जाते हैं कि बताइए रिपोर्ट तैयार करने के लिए, उनको भी नियुक्ति यही करते हैं, राष्ट्रपति करते हैं, ठीक। तो इतना मैंने बता दिया, इतना में आप कुछ भी याद कर लीजिए, ठीक, जितना बताया कुछ भी तो याद होगा ना आपको, दो बार तीन बार देख लीजिए वीडियो याद हो जाएगा, ठीक। तो पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि वर्तमान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद कौन से नंबर के है। अगर डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे देता है कि रामनाथ कोविंद कौन से नंबर का है, क्योंकि आपको राज, राजेंद्र प्रसाद दो बार राष्ट्रपति बन गए थे, तो ऐसे में आपको पंद्रहवां नंबर लगाना पड़ेगा। सोलह के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक, ऐसे। लेकिन अगर क्वेश्चन व्यक्तिगत रूप से पूछते हैं कि यहाँ पर देखिए कि वर्तमान में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद व्यक्तिगत रूप से कौन से नंबर पर है, तो ये चौदहवें हैं, क्योंकि चौदह व्यक्ति अभी तक राष्ट्रपति बने हैं व्यक्तिगत रूप से। इसकी एक बार एक जो राजेंद्र प्रसाद थे वो दो अपना कार्यकाल पूरा किए थे, वो दो बार राष्ट्रपति बन चुके थे, इसलिए अगर व्यक्तिगत रूप से ना पूछे तो पंद्रहवें स्थान पर रामनाथ कोविंद आ जाएंगे, ऐसे अगर रैंक के अनुसार देखा जाए तो, और व्यक्ति के अनुसार देखा जाए तो ये चौदहवें स्थान पर आ जाते हैं। तो ज़्यादातर क्वेश्चन व्यक्तिगत रूप से ही पूछा जाता है, तो लगा दीजिएगा चौदह सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि एक व्यक्ति अधिकतम कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है, तो एक व्यक्ति मैंने बताया ना अधिकतम वो कितना भी बार, कोई सीमा नहीं है भारत के संविधान में राष्ट्रपति बनने का, ठीक। तो अठारह के आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? मैंने नियुक्ति संबंधी अधिकार बताया, वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति बताया मैंने, पिछड़ा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति, अल्पसंख्यक आयोग के सदस्यों की नियुक्ति, भारत के राजदूत और अन्य राजनयिकों की जो भी नियुक्ति किया जाता है इनके द्वारा, राज्य के मध्य समन्वय के लिए जो अंतर्राज्यीय परिषद होता है उनकी संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति करता है। तो ये जो भी नियुक्ति करते हैं ये राष्ट्रपति करते हैं, याद रखिएगा। और अभी पंद्रहवां वित्त आयोग है जो कि उनके अध्यक्ष एन के सिंह हैं, ठीक, पंद्रहवां वित्त आयोग के, ये भी याद रखिएगा। तो उन्नीस के आंसर हो जाएगा सी, दो हज़ार बीस से लागू होगा वो। क्वेश्चन नंबर ए एक दो हज़ार यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बीस है कि देश के सबसे वरिष्ठतम कार्यकाल है, देश के सबसे वरिष्ठतम जो कार्यकाल है, ठीक, ये कौन से है? राष्ट्रपति का है, ठीक। तो बीस के आंसर क्या हो जाएगा आपका बी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि भारत में आपातकालीन की घोषणा कौन कर सकता है? भारत में जो आपातकालीन है, आपात तीन प्रकार का आपात मैंने बताया था आपको, आर्टिकल तीन सौ बावन, आर्टिकल तीन सौ छप्पन, आर्टिकल तीन सौ साठ। आर्टिकल तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात जो कि तीन प्रकार से लग सकता है, ठीक, ये याद रखिएगा। आर्टिकल तीन सौ बावन में जो आपात लगता है कौन कौन, तो युद्ध या बाह्य आक्रमण के आधार पर, सशस्त्र विद्रोह के आधार पर लग सकता है, ठीक। राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाते हैं तो आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत लगाया जाता है राष्ट्रपति शासन, और वित्तीय आपात आर्टिकल तीन सौ साठ के तहत लगाया जाता है जो कि अभी तक एक भी बार नहीं लगा है, ठीक। ये सब आपको याद रखना चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? घोषणा कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? देखिए वहीं आ गया क्वेश्चन लौट के, फिर यही वित्त आयोग के यहाँ पर राष्ट्रपति हो जाएगा, माफ कीजिएगा, ये राष्ट्रपति ऊपर क्वेश्चन मैंने ये कराया था, रिपीट हो गया है, बाईस के आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है कि भारतीय संविधान में कितने प्रकार के आपातकाल का वर्णन है? तो भारतीय संविधान में कितने प्रकार का आपातकाल का वर्णन है? तीन प्रकार का है। राष्ट्रीय आपात तीन सौ तीन सौ बावन के तहत आर्टिकल, राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन के तहत आर्टिकल, और आपको वित्तीय आपात तीन सौ साठ के तहत। जो राष्ट्रीय आपात है ये तीन बार अभी तक लग चुका है, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर में, तो तीन बार ये लग चुका है राष्ट्रीय आपात, ठीक, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? जो मंत्रिपरिषद होता है व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? देखिए मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है ये आपको बताना है, ठीक, ध्यान से क्वेश्चन आपको लगाना है, ठीक, क्योंकि इसमें आपको राष्ट्रपति लगा दीजिएगा या कुछ लगा दीजिएगा तो फिर गलती होगा तो हमको मत बताइएगा, इसलिए पहले मन में सोच लीजिएगा, ठीक। तो मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? देखिए कोई भी मंत्रिपरिषद है या कोई भी मंत्री भी हो, ठीक, ये अब तो सामूहिक रूप से भी उत्तरदायी होता है और व्यक्तिगत रूप से भी आपको अगर देखा जाए तो ये लोकसभा के प्रति ही उत्तरदायी होता है। लेकिन लेकिन एक बात ध्यान में रखिएगा, अगर व्यक्ति वाइज पूछा जाए कि मंत्रिपरिषद जो है कि वो किसके सलाह पर या किसको सलाह देता है, तो वो राष्ट्रपति को भी सलाह देता है। तो मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है, तो ये हो जाएगा लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ठीक। ये मंत्रिपरिषद जो आपको होते हैं आपको सामूहिक रूप से भी अगर एक मंत्री के प्रति भी अगर वो अविश्वास प्रस्ताव खो देता है तो पूरे मंत्रिपरिषद को आपको वहां पर इस्तीफा देना पड़ता है, ठीक, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि राष्ट्रपति के पद तथा गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? जो राष्ट्रपति के पद हैं इनकी गोपनीयता का शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति के पद और गोपनीयता के शपथ जो दिलाते हैं ये कौन दिलाते हैं? तो यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं, ठीक। तो पच्चीस के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सभी कौन है बताइए? एस बोबडे जी हैं, ठीक। तो ये याद रखिएगा। छब्बीस है कि राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपते हैं?
राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपते हैं? तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को सौंप सकते हैं और उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंप सकते हैं, ठीक। तो छब्बीस का आंसर बी हो जाए, छब्बीस का यहाँ पर देखिए, छब्बीस के आंसर देखिए यहाँ पर ये आज आ जाएगा, यहाँ पर बी, छब्बीस के आंसर बी हो जाएगा। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपते हैं? तो उपराष्ट्रपति को सौंपते हैं और उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को सोचते सौंपते हैं। तो इसमें जो आंसर यहाँ पर मिस प्रिंट हो गया, ए दे दिया, ए नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पर आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस कि राष्ट्रपति की समाधान की शक्ति है, जो राष्ट्रपति के समाधान की शक्ति है ये कैसी शक्ति है ये आपको बताना है। तो राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति जो है ये आपको न्यायपालिका से स्वतंत्र शक्ति है, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, सत्ताईस के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण की चर्चा है, जो राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण है ये कौन से आर्टिकल के तहत किया जाता है, तो ये आपको बताना है, ठीक। ये जो है आर्टिकल साठ के तहत किया जाता है राष्ट्रपति के जो शपथ ग्रहण है, क्योंकि राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण की चर्चा जो है ये किसमें दिया है, तो ये आपको याद रखिएगा आर्टिकल साठ में दिया है। राष्ट्रपति की कौन शपथ दिलाता है, तो भारत के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं राष्ट्रपति के शपथ, ये सब आपको ठीक ये याद रखना चाहिए। और कभी भी क्वेश्चन ऐसे पूछता है तो जैसे कि मान लीजिए मुख्य न्यायाधीश नहीं होंगे तो, तो मुख्य न्यायाधीश नहीं तो न्यायालय के जो वरिष्ठतम न्यायाधीश होंगे उनके समक्ष इनको शपथ लेना पड़ता है, तो ये सब आपको याद रखना चाहिए, ठीक। कभी भी क्वेश्चन बनेगा तो आपको छोड़ना नहीं है, ऐसे क्वेश्चन को आपको आराम से कर लेना है, ठीक। आगे चलते क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि राष्ट्रपति का अध्यादेश जारी करने की शक्ति है, जो राष्ट्रपति का अध्यादेश जारी करने की शक्ति है ये कौन सी शक्ति है, कौन से आर्टिकल का दिया गया है, तो यह अध्यादेश जारी करने की जो राष्ट्रपति को शक्ति दिया गया है आर्टिकल एक वन टू थ्री इसके एक सौ तेईस के अंतर्गत दिया गया है। बस इतना याद रखिएगा। जैसे संसद के स्थगन के समय अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है राष्ट्रपति, अगर संसद का स्थगन हुआ है तो, ठीक। और ये भी याद रखिएगा कि ये जो होता है ये एक कानून की तरह होता है, अगर इसका प्रभाव संसद सत्र के शुरू होने के छः सप्ताह तक रहता है, अगर संसद अनुमोदन कर देता है तो ये समझिए एक प्रकार का कानून बन जाता है, ये याद रखिएगा। तो उनतीस के आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर तीस है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है, जो संघ की कार्यपालिका शक्ति होती है ये किसमें निहित होती है, तो राष्ट्रपति में निहित होती है। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिए कि निर्विरोध चुने जाने वाले प्रथम राष्ट्रपति कौन थे, जो निर्विरोध चुने गए थे ये प्रथम राष्ट्रपति कौन थे ये आपको बताना है। तो निर्विरोध चुने जाने वाले प्रथम राष्ट्रपति जो थे ये नीलम संजीव रेड्डी थे, ये याद रखिएगा। इकतीस का आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि तीनों सेनाओं के प्रमुख कौन होता है, तो तीनों सेनाओं के जो प्रमुख होता है ये हमारे राष्ट्रपति महामहिम होते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर आपको तैंतीस है कि पॉकेट वीटो का प्रयोग करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है, जो पॉकेट वीटो का उपयोग किए थे, वीटो शक्ति का ये उपयोग किए थे, ये ज्ञानी आपको जैनसी थे, ज्ञानी जैलसी जो थे ये थे, ठीक। ये याद रखिएगा डाकवाला जो था वो विधेयक पर। तो तैंतीस का आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि राष्ट्रपति का पद चुनाव लड़ने वाली प्रथम महिला कौन थी, जो यहाँ पर प्रथम महिला चुनाव लड़ने वाली, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, चुनाव लड़ने वाली प्रथम महिला पूछ रहा है तो ध्यान से क्वेश्चन लगाना होगा इसमें। ये थी आपको लक्ष्मी सहगल, ठीक। तो चौंतीस का आंसर बी हो जाएगा। ये आपको आज़ाद हिंद फौज या आज़ाद हिंद सरकार जो थी उसमें मंत्री भी थी, ठीक, जो सुभाष चंद्र बोस गठन किए थे। और ये, ये बाद में ये आपको लगभग साउथ से आती थी, तमिलनाडु तरफ से ये आती थी, और ये चुनाव भी लड़ी थी आपको इनके लिए, ये एम बी बी एस भी की थी। और ये महिला विशेष रोग जो विशेष था उस समय थी, तो वो द्वितीय विश्व युद्ध में इन्हें भेजा भी गया था काम, मतलब कि कुछ जो सिंगापुर के तरफ, तो जो आज़ाद हिंद फौज था उसमें हेल्प करने के लिए, ठीक। तो ये याद रखिएगा, चौंतीस के आंसर क्या होगा, बी होगा। लड़ी थी चुनाव लेकिन हार गई थी। अब तक कितने राष्ट्रपति का पद पर रहते हुए निधन हुआ है? अब तक बताना है कितने राष्ट्रपति के पद पर रहते हुए निधन हुआ है, ठीक। क्वेश्चन बताइए ये कि अब तक कितने राष्ट्रपति के पद पर रहते हुए निधन हुआ है, ये आपको बताना है, ठीक। जो भी क्वेश्चन आता है वो आराम से आपको क्वेश्चन लगाना होगा और सभी क्वेश्चन को ध्यान में लगाते हुए ये करना होगा, ठीक। तो अभी तक देखिए, अभी तक जो निधन हुआ है इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसके आंसर से पहले मैं आपको कुछ सोल्यूशन बता देता हूँ, ठीक। ये आपको जानना जरूरी है, ठीक। जैसे बीबी गिरी जो है तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तक, तथा न्यायमूर्ति आपको मोहम्मद हिदायतुल्लाह जो है बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी तक, तथा बेडी जति एक ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर के कार्यवाहक राष्ट्रपति पद पर थे। तो ऐसे लोग समझ लेते हैं कि तीन बार जो कार्यवाहक राष्ट्रपति पद पर थे तो लोग तीन बार में इसके पद पर रहते हुए मृत्यु हुआ है, नहीं, इस पर दो बार पद पर रहते हुए मृत्यु हुआ है, ठीक। एक डॉक्टर जाकिर हुसैन, ठीक, ये या, याद रखिएगा, इनका अगर पद पर रहते हुए एक मृत्यु हुआ है। एक फखरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु भी इनके पद पर रहते हुए हुआ है, ठीक। तो इनका याद रखिएगा दोनों का नाम। तो पैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए बी, मतलब पैंतीस का आंसर दो हो जाएगा, दो व्यक्ति ऐसे हैं, आंसर में सी हो जाएगा। राष्ट्रपति के पद किस अनुच्छेद के वर्ण अंतर्गत आता है, तो राष्ट्रपति एक होंगे भारत में, ये याद रखिएगा, ये जो होगा ये पद का वर्णन दिया है आर्टिकल बावन के अंतर्गत, ठीक। तो ये याद रखिएगा, आंसर भी देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग की चर्चा किस अनुच्छेद में की जाती है, तो महाभियोग लगाया जा सकता है संसद के किसी भी आपको संसद के किसी भी आपको ये में, ठीक। तो ये किस अनुच्छेद के तहत, आर्टिकल इकसठ के तहत, ठीक, ये किया गया है। या तो लोकसभा में भी इसकी शुरुआत किया जा सकता है या राज्यसभा में भी इसका शुरुआत किया जा सकता है, ये ये याद रखिएगा। सैंतीस के आंसर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि भारत के प्रथम दलित राष्ट्रपति कौन थे? भारत के प्रथम जो दलित राष्ट्रपति थे ये आपको के आर नारायणन थे। फिर से याद रखिएगा के आर नारायण का जो कार्यकाल है ये संतानवे से दो हज़ार दो तक था, उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो तक था, ये याद रखिएगा, ठीक। उस समय अटल बिहारी वाजपेयी भी बने थे आपको प्रधानमंत्री, तो के आर नारायण ये भारत के प्रथम दलित राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि अब तक कितने कार्यवाहक राष्ट्रपति बने हैं, अब तक कितने कार्यवाहक राष्ट्रपति बने हैं। देखिए आ गया क्वेश्चन आपके सामने, इसलिए मैंने ऊपर पहले ही आपको सोल्यूशन बता दिया था। अब आपको लगाइए ये आंसर, इसका आंसर हो जाएगा तीन। कौन कौन रहे हैं कार्यवाहक राष्ट्रपति, तो वीवी गिरी, ठीक, एक मोहम्मद हिदायतुल्लाह रहे हैं और एक डीबी जती रहे हैं, ठीक, ये आपको कार्यवाहक राष्ट्रपति पर रह चुके हैं। तो उनतालीस का आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस से राष्ट्रपति को कितने प्रकार की शक्ति प्राप्त है, यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति को कितने प्रकार की शक्ति प्राप्त है। ये तो बड़ा फिजूल का क्वेश्चन है, मतलब कि फालतू का क्वेश्चन है। अलग अलग ये तो देखा जाए तो अपना बांटना है कि आप किस प्रकार की शक्ति में बांट सकते हैं। ऐसे इसमें आंसर सात दिया हुआ है कि राष्ट्रपति की कितने प्रकार की शक्ति प्राप्त है, तो सात प्रकार की नहीं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन कुछ और ही पूछना चाहता लेकिन क्वेश्चन कुछ और ही पूछ दिया है, इसे इग्नोर कीजिए, ठीक, इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिए कि संसद के संयुक्त अधिवेशन की चर्चा है। संसद के जो संयुक्त अधिवेशन है इसकी चर्चा है, ये आपको बताना है कि संसद के जो संयुक्त अधिवेशन है इसकी चर्चा है, किस किस आपको किसमें चर्चा है ये आपको बताना है। तो आर्टिकल आपको पता होना चाहिए 108 में संयुक्त अधिवेशन की चर्चा के बारे में है। देखिए संयुक्त अधिवेशन कभी भी साधारण विधेयक पर ही बुलाया जाता है, ठीक। तो ये कभी भी याद रखिएगा, कभी भी धन विधेयक इस पर संयुक्त अधिवेशन नहीं बुलाया जाएगा, संविधान संशोधन विधेयक इस पर संयुक्त अधिवेशन नहीं बुलाया जाएगा, ठीक। तो ये सब याद रखिएगा। इकतालीस का आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस है कि राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करते हैं। देखिए ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए, राष्ट्रपति जो है राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करते हैं, ये आपके सामने क्वेश्चन है। तो ये मनोनीत करने का अधिकार जो दिया गया है इसके अंतर्गत हुआ है। तो राष्ट्रपति को ये आपको लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन मनोनीत करते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगर उनका प्रतिनिधित्व सही नहीं है तो वो मनोनीत करते थे। अब ये जो है साहित्य है, पत्रकारिता है, विज्ञान है, कला, इसके क्षेत्र में जो सामाजिक सेवा हुआ इसके इसके अंतर्गत आपको आर्टिकल आर्टिकल आपको 80 के तीन में याद रखिएगा, एक्यूरेट याद रखना है तो 80 के तीन या 80 याद कर सकते हैं। इसमें 12 सदस्यों को राज्यसभा में राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं, ठीक। तो बयालीस के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन अभिभाषण तैयार किया जाता है। राष्ट्रपति का जो अभिभाषण तैयार किया जाता है कि वो कौन से किस टॉपिक पर बोलेंगे, ये किसके द्वारा किया जाता है, तो ये आपको मंत्रिमंडल द्वारा किया जाता है, ठीक। तो ये याद रखिएगा, सी हो जाएगा इसके आंसर क्या, तिरालीस के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है कि भारत में सबसे पहले किस राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ। भारत के किस राज्य में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था, पेप्सू पहले नाम था उनका, तो ये आपको पंजाब में हुआ था, ठीक, पेप्सू पंजाब में हुआ था, ये याद रखिएगा। कहाँ गया, ये हो जाएगा इसके आंसर। बिहार में अभी तक आठ बार लागू हो चुका है राष्ट्रपति शासन। क्वेश्चन पर इकतालीस है कि निम्न में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, और इसमें नीचे कूट दिया हुआ है, आपको उसको मिलान करना है। यहाँ पर सबसे पहले देख लीजिए कि किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो सबसे पहला है कि वित्त आयोग के अध्यक्ष, योजना आयोग के उपाध्यक्ष और संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री। नीचे दिए गए कूट में कौन सा सही है, ये आपके सामने ऑप्शन है ये बी में, तो ध्यान से पहले क्वेश्चन में देख लीजिए, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो आपको देख सकते हैं वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करते हैं और संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करते हैं, कौन, राष्ट्रपति करते हैं। ये यूपीएससी प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया था आपको, अभी से जो भी क्वेश्चन मिलेगा वो यूपीएससी प्रीलिम्स का क्वेश्चन मिलेगा। छः क्वेश्चन मैंने लिया है, तो ध्यान से देखिए और क्वेश्चन को लगाइए। तो इसमें कौन सा सही होगा, तो पहला और तीसरा सही होगा। कूट में कौन सा सही होगा, पहला तीसरा, ठीक, तो सी हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर छियालीस है कि निम्नलिखित में कौन सा राष्ट्रपति के निर्वाचन का भाग परंतु उसमें महाभियोग अधिकरण में भाग नहीं लेता है। इसके निर्वाचन का तो भाग है लेकिन उसमें महाभियोग जब हटाया जाता है उनमें तो नहीं भाग ले सकता है, ये आपको बताना है कि इसमें से कौन। तो आपको पता है कि निर्वाचन में कौन कौन भाग ले सकता है, तो राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा के जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वही राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में भाग लेते हैं। लेकिन हटाने में कौन भाग लेता है? तो राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य भाग लेते हैं, सभी सदस्य, लेकिन राज्य विधानसभा के सदस्य भाग नहीं लेते। ये याद रखिएगा। छियालीस के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। जब इन पर महाभियोग चलाया जाता है तो इस इकसठ के तहत इसमें ये भाग नहीं लेते राज्य के विधानसभा है, तो छियालीस के आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस आपके सामने है कि भारत में राष्ट्रपति चुना जाता है। भारत में जो राष्ट्रपति है वो किसके द्वारा चुना जाता है? तो ये याद रखिएगा, इसमें राज्यसभा, लोकसभा और राज्य के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य द्वारा चुना जाता है, ठीक है। जिसमें राष्ट्रपति के उम्मीदवारों के लिए निर्वाचक मंडल में पचास सदस्य जो होते हैं ये प्रस्तावक होते हैं और पचास सदस्य जो होते हैं अनुमोदक होते हैं, ठीक, ये याद रखिएगा। तो ये जो है निर्वाचित सांसदों और विधानसभा के सदस्यों द्वारा, ये याद रखिएगा। तो सैंतालीस का आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस आपके सामने है कि किसी भी अभियुक्त की फांसी की सजा को बदलने या कम करने का अधिकार किसे दिया गया है? तो किसी भी अभियुक्त जो है उसे फांसी की सजा को बदलने या कम करने का अधिकार जो दिया गया है इसमें किसे दिया गया है? तो राष्ट्रपति को दिया गया है, ठीक है। राष्ट्रपति फांसी माफी भी कर सकता है, उसे बदल भी सकता है, उसे जो भी सजा है उसे छोटा भी कर सकता है, ठीक। ये क्षमादान की शक्ति के अंतर्गत आता है राष्ट्रपति के। तो अड़तालीस के आंसर क्या हो जाएगा आपको? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास है कि किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको है? तो किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से अधिकार लेने का अधिकार जो दिया गया है, मीन्स की ये जो दिया गया है ये किसको दिया गया है ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। ये जो अधिकार दिया गया है सर्वोच्च न्यायालय से पूछने का, ये राष्ट्रपति को अधिकार दिया गया है। कोई भी विधि पर अगर चाहता है राष्ट्रपति उस पर परामर्श लेने के लिए सर्वोच्च न्यायालय से तो ले सकता है। अब सर्वोच्च न्यायालय परामर्श देगा तो वो राष्ट्रपति मानने के लिए बाध्य नहीं है, ठीक है, ये याद रखिएगा। उनचास के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो, यहाँ पर उनचास के आंसर हो जाएगा किसी भी, यहाँ पर इसका देखिए ये बोल रहा है कि किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय है, बी हो जाएगा आंसर। यहाँ पर मिस आपको देखिए मिस टाइपिंग हो गया है, यहाँ पर सी दिया है, किसी भी उच्च न्यायालय से नहीं होगा, किसी भी सर्वोच्च न्यायालय से, ठीक। तो यहाँ पर उनचास के आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर किसी भी सर्वोच्च न्यायालय से जो दिया जाता है ये राष्ट्रपति लेता है, ठीक, ये भी हो जाएगा उनचास। क्वेश्चन नंबर पचास देखिए कि भारत के राष्ट्रपति ने आर्थिक संकट की घोषणा कब की थी? भारत के राष्ट्रपति ने आर्थिक संकट की घोषणा जो आर्टिकल 360 के अंतर्गत है कब की गई थी, यह बताना है आपको। तो ये कभी नहीं की गई थी। आर्टिकल 360 के तहत जो राष्ट्रीय आपात है, जो कि वित्तीय आपात जिसे बोला जाता है, राष्ट्रीय आपात में नहीं वित्तीय आपात बोला जाता है, वो कभी भी घोषणा अभी तक नहीं किया गया है। उन्नीस सौ इक्यावन में ऐसा स्थिति आया था कि लग रहा था घोषणा होगा, लेकिन नहीं किया गया था, एलपीजी रिफॉर्म लागू कर दिया गया था। आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत जो राष्ट्रीय आपात है ये अभी तक तीन बार हुआ है, उन्नीस सौ बासठ में हुआ है, याद रखिएगा, उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ है और उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ है। और जो राष्ट्रपति शासन है ये अलग अलग राज्यों को मिला लिया जाए तो सौ बार से भी अधिक लागू हो चुका है राष्ट्रपति शासन। बस अपने राज्यों का याद रखिएगा कि अपने राज्यों में कब लागू हुआ था राष्ट्रपति शासन, कितने बार हुआ था, ठीक। तो ये क्वेश्चन था, क्वेश्चन कैसा लगा जरूर बताइएगा, कोई भी मन में डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। और सभी क्वेश्चन जो है ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं पेस्ट कर देता हूँ, वहाँ से आप देख लीजिएगा, ठीक। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।